टेकनोलोजी से जूड़ी वीडियो पाने के लिए जल्दी से सब्सकाइब करें हमारे चैनल को इस लाल बटन पे क्लिक करके और उसके साथ साथ हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल आइकन को ज़रू से ज़रू दबाएं हैलो फ्रेंड्स आपका बहुत-बहुत स्वागत है अमारे चैनल टेकन फो इन हिंदी में मैं हूँ आपका फ्रेंड आपका दोस्त दनीश दोस्तो आप अगर एक वाट्सेप के ग्रूप एड्मिन हैं तो ये वीडियो आपके लिए है ये वीडियो आप पूरा देखते रहे है वाटसेप के नए नए अपडेट्स चो आए है ग्रूप एड्मिन को लेकर वो आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि क्या क्या अपडेट्स हैं तो चलिए दोस्तो मैं आपको दिखाता हूँ कि आप एक ग्रूप एड्मिन के तौर पर क्या क्या कर सकते हैं अपने ग्रूप में तो चलिए अब वाटसेप पे चलते हैं देखिए दोस्तो मैं एक ग्रूप में जाता हूँ ये एक इत्यादी मेरा ग्रूप है इस पे मैं गय इस पे देखे मैं message बहुत सारा किया हूँ मैं admin हूँ इस group का तो यहाँ पे देखे मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे क्या किया जा सकता है पहले आप अपने group को खोलिए खोलने के बाद दोस्तों वहाँ पे ऊपर की तरफ जहाँ पे आपका group का नाम लिखा हुआ है वहाँ पे आप क्लिक करिए क्लिक करने के बाद दोस्तों यह पूरा खुल जाएगा आपने जो photo दिया है यहाँ पे दिखेगा और add group description यहाँ पे आप description अपने group का add कर सकते हैं कि यह group किस चीज़ का है किस topic पे है थोड़ा सा description जो है sort description आप यहाँ पे दे सकते हैं यहाँ देखेए मैं click करता हूँ तो देखेए यहाँ पे add group description तो यहाँ पे कुछ भी मैं लिख सकता हूँ फिलाल इसको मैं back कर देता हूँ cancel कर देता हूँ अब मैं चलता हूँ दोस्तों सबसे main चीज़ वो है इसका group setting यहाँ पे दिखेए यह जो है नया एक आया है यहाँ पे option group setting का जिसमें आप बहुत कुछ कर पाएंगे group setting में अगर आप जाते हैं दोस्तों तो यहाँ पे सबसे पहला option आपको मिलता है edit group info तो यहाँ पे अगर हम जाते हैं इसमें click करते हैं तो इसमें क्या लिखा हुआ है choose who can change this group subject icon and description तो subject icon और description का जो rights है आप किसको देना चाहते हैं जितने भी group में मतलब participants हैं उनको देना चाहते हैं या फिर only admins मतलब जो जो admin है उनको देना चाहते हैं तो यह setting आप यहाँ से change कर सकते हैं तो अपने मतलब हिसाब से अगर आपको जो रखना है वो यहाँ पे आप रख सकते हैं तो इसको ok करके आप इसे change कर दीजे दूसरा क्या यहाँ पे setting है दोस्तों दूसरा setting है कि edit group admins तो इस पे अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे देखिए हम लोग चार लोग यहाँ पे add हैं इस group में तो चार लोग में आप किसको admin बनाना चाहते हैं किसको हटाना चाहते हैं वो यहां से आप कर सकते हैं असानी के साल देखें यहां पर चार लोग में जैसे मैं मतलब यहां पर एक friend मेरा जो है वो बनी हुई है admin मैं दूसरे को बनाना चाहूं तो यहां पर ऐसे click करूँगा तो वो add हो जाएगा तीसरे को बनाना चाहूं तो ऐसे से क्लिक कर दीजे बस वो आपका सेटिंग सेव हो जाएगा तो दोस्तो इस तरीके का यहाँ पे WhatsApp में नया नया जो सेटिंग दिया गया है वो बहुत ही कमाल का है और इससे आप बहुत कुछ कर पाएंगे अपने ग्रूप में तो दोस्तो यही एक अपडेट था आपके लिए अगर यह अपडेट और यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें और ऐसे ही कमाल के ट्रिक्स जानने के लिए ऐसे ही कमाल के वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक् जलता हूँ अगले वीडियो में फिट से मिलूँगा तब तक के लिए टेक केर और बाई बाई